फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जाएँ अरहर की दाल और चना दाल का मिक्स तड़का। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कटोरी भर के चना दाल लिए हैं, उससे थोड़ा सा आधा लिए हैं अरहर की दाल। दो टमाटर, दो प्याज, एक लहसुन का पोट, अदरक का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, हरी मिर्च और दस दाना अलग से लहसुन। एक लीटर यहाँ पर पानी देंगे, ये एक लीटर है। अच्छा से पानी को गर्म होते देते होने देते हैं। अच्छा तरह से जब तक हम दाल को चुन बीछ लिए हैं और मिक्स करके धो देते हैं अच्छा तरह से। अच्छा से धोने के बाद ही, चार पाँच पानी से धोने के बाद ही दाल को अच्छा से बनाएँ कुकर में। नमक दे देते हैं स्वाद अनुसार, इससे दाल जल्दी ही गल जाएगा। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधा चम्मच देते हैं छोटी चम्मच से। कलर आने की तेल दे देते हैं छोटी चम्मच से आधी चम्मच। अच्छा से ढक देंगे उबाल आने तक के लिए। जब अच्छा से उबाल आ जाएगा तो इसका फेन को हमें निकाल लेना है, क्योंकि इससे बहुत काफ़ी बीमारी होती है। जब भी दाल बनाए तो कोशिश करें इस तरह से गंदगी निकालने का, इससे ठेहुना में दर्द काफ़ी होता है। पहले के ज़माना में सभी भी दाल बनता था, चावल बनता था, तो फेन को हमेशा निकाल निकाल के कट करके किनारे रख दिया जाता था, जिसके कारण कभी किसी को कोई भी घुटना में दर्द नहीं होता था। इस तरह से सारी गंदगी निकाल दें। हम अभी भी पतीला में चावल बनाते तो उसी तरह से बनाते हैं, कुकर में कभी नहीं बनाते। दाल तो बहुत जल्दी गलता है, जिसके कारण बनाना पड़ता है। तसली में दाल में काफ़ी समय लग जाता है, क्योंकि गैस पर बनाना रहता है। इस तरह से कोशिश करें कि सारी दाल की गंदगी को निकाल दें, यानी फेन को निकाल के हटा दें, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। एक तो गैस नहीं होता है, इससे काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इस तरह से सारे कचरा को निकाल लेने से हेल्थ है तो सब कुछ है, हमेशा हम कहते हैं। इसलिए कम तेल कम मसाला का सेवन करें। इसमें जो दाना छील के रखे थे वो हरी मिर्ची, तेज़पत्ता, दस दाना लहसुन का सब डाल दिए हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, स्वाद लगेगा आपको खाने में तड़का का। और तीन आँच, तीन सीटी लगाएँगे, वो भी मीडियम आँच पे, हम ज़्यादा तेज़ आँच को बिल्कुल नहीं करेंगे। अब फेन जब भी निकाले तो इस तरह से ध्यान दीजिएगा। चलिए कढ़ाई गर्म करते हैं। इसमें हम तेल डालेंगे, चार चम्मच तेल डालेंगे। सबसे पहले छोटी चम्मच से एक चम्मच भर के जीरा दिए हैं, वो जीरा अच्छा से चटक जाएगा। तो हरा मिर्चा काट करके रख दिए हैं दस पीस, वो डाल दे रहे हैं। तीखा अपने कम ज़्यादा कर सकते हैं। और लहसुन को हम डाल दे रहे हैं, जो एक डाल दिखाए थे आपको, वो जलाना बिल्कुल नहीं। अदरक को हम दरदरा कूट दिए, वो भूनेंगे सिर्फ तीन चार बार ऐसे ही चला देंगे, क्योंकि जलाना नहीं, जलाने से इसका टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा। तुरंत से प्याज हम लोग कट करके डाल देंगे। तड़का का इस तरह से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। कभी भी लहसुन को जलने मत दीजिएगा, जल गया तो उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा।
तीन चार छोलनी चलाने के बाद उसमें तुरंत प्याज डाल दीजिएगा। नमक दे देंगे ताकि जल्दी से सारे प्याज गल जाएँगे। अच्छा से इसको हम लोग ढक देंगे। फेन जब भी निकालिएगा तो कलछिल को दाल में बिल्कुल टच मत कीजिएगा, इसे दाल आपका देरी से सीझेगा। ऊपर से ही फेन हम लोग को निकालना है। कलर एकदम चेंज हो गया, हल्का सा जैसे देखिएगा कि अब ब्राउन हो गया नहीं, गोल्डन हो गया, इसमें हम लोग तुरंत से टमाटर डाल देंगे क्योंकि एकदम प्याज को जलाना नहीं है, इसे टेस्ट एकदम ख़राब हो जाता है, किसी भी चीज़ का टेस्ट ख़राब हो जाएगा, इसलिए जल्दी से इसमें हम टमाटर कट के रखे हुए थे वो डाल दे रहे हैं। टमाटर अच्छा से डालिएगा तो बहुत ही अच्छा बनता है तड़का। हल्दी दे देते हैं आधा चम्मच कलर आने के लिए। और तेज़ आँच में ही टमाटर भुनिएगा, इससे बहुत ही जल्दी टमाटर गल जाता है। अच्छा से मिलाने के बाद इसको कुछ देर के लिए हम लोग ढक देंगे एक मिनट के लिए। जैसे ही एक मिनट हो जाएगा तो देखेंगे हम लोग ढक्कन हटा के ये टमाटर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। आप चाहे तो तड़का सिंपल में भी बना सकते हैं, लेकिन अरहर और चना की दाल से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, स्वाद लगता है, क्योंकि चना दाल थोड़ा सा देरी से गलता है और अरहर बहुत जल्दी गल जाता है, इसलिए दोनों को मिक्स करके बनाएँगे तो बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहे तो मूंग दाल की भी बना सकते हैं या सादा चना का भी बना सकते हैं या सिर्फ अरहर के भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा तड़का बनता है। यहाँ पे हम मिक्स करके बनाए हैं। एक बार मूंग दाल का तड़का भी बनाए थे, यूट्यूब पर हम डाले हैं, बहुत ही अच्छा बनता है, उसका भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। हल्का सा पानी देंगे, उससे फिर मसाला को भूनेंगे। जब भी आपका मसाला हल्का सा देखिएगा कि ज़्यादा गाढ़ा हो गया तो हल्का सा पानी देके उसको मिक्स कर दीजिएगा, जिससे अच्छा से टमाटर और प्याज अच्छा से भुना जाएगा। आँच को एकदम धीमा रखें, बिल्कुल आँच को तेज़ नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग का प्याज और टमाटर एकदम गल चुका है, इसलिए ज़्यादा तेज़ कर दीजिएगा तो जलने लगेगा, इसलिए धीमा आँच करके एक मिनट के लिए छोड़ दे रहे हैं। इसी तरह से धीमा धीमा आँच में भुनाते जाएगा। वीडियो को आगे बढ़ा के देख लीजिएगा, शायद वीडियो मेरा चालू रह गया है, ध्यान नहीं दिए हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि अकबक में कुछ काम करने लगे तो वीडियो चालू रह जाता है, इसलिए आप जब भी देखें तो आगे बढ़ा के वीडियो देख लिया कीजिएगा। काफ़ी लंबा समय तक वीडियो चालू हो गया है, इसलिए आप लोग को दिक्कत हो रहा है। हमेशा आप अपना वीडियो आगे बढ़ा के देख लिया कीजिएगा कि इसके बाद हमें क्या करना है। गलती हम लोग से होता है, इसलिए आप देखने में गलती मत कीजिएगा, हमेशा वीडियो को आगे बढ़ा के देखा कीजिएगा।
अब यहाँ पे हम लोग देते हैं जीरा पाउडर एक चम्मच भर के, गोलकी कुटा हुआ एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा भर के दीजिएगा। यहाँ पर गर्म मसाला अभी हम डाल दे रहे हैं और धनिया पाउडर भी डाल दे रहे हैं एक चम्मच भर के। लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच भर के डाल रहे हैं क्योंकि सारे मसाला हम रोस्ट करके भून दिए हैं, इसलिए इसको सिर्फ हमें डालना है, मिक्स कर देना है और इसको ज़्यादा भूनना बिल्कुल नहीं है क्योंकि तड़का में या ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी कोई भी हम बनाते हैं तो हल्का सा मसाला को हम भून ही लेते हैं और भून के उसको दरदरा पीस देते हैं। मोटा मसाला यहाँ पे यूज कर रहे हैं, उसके बाद ही डाले दें। इसीलिए यहाँ पर हम गर्म मसाला भी ऐड कर दिए हैं। अब मसाला तो मेरा भूना गया था, अब इसमें हम तड़का धीरे धीरे डालेंगे। एकदम से कभी भी तड़का ना डालिएगा, धीरे धीरे डालने के बाद ही उसको चलाइएगा अच्छा से। आधा मिक्स कर देते हैं, उसके बाद आधा हम बाद में चलाएंगे और डालेंगे। अब धीरे धीरे इसे मिक्स कर देंगे। सारे मसाले भुना चुके हैं, इसको ज़्यादा हम लोग को अब कुछ चलाना वलाना नहीं है। सिर्फ चलाने के बाद गाढ़ा देख लीजिए, एकदम अच्छा से तड़का तीन सीटी में गल के अच्छा हो गया। जिस तरह से हमें खाना चाहिए वैसा ही बन के रेडी है, एकदम दिख रहा दानेदार। गला दीजिएगा ज़्यादा तो टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा, इसलिए कभी भी ज़्यादा मत डालिएगा। यहाँ पर होममेड हम पनीर का इस्तेमाल करेंगे, घर का पनीर है इसलिए बहुत ही अच्छा लगता है तड़का में पनीर, क्योंकि तड़का तो हेल्दी है ही, साथ में पनीर हम इसमें डालेंगे तो उसका स्वाद दुगना बढ़ जाएगा। हल्का सा आँच को तेज़ करेंगे, बिल्कुल आँच को हम ज़्यादा तेज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि तला में बैठ जाएगा। हल्का सा जैसे ही उबलने लगा, देखिए हम पनीर यहाँ पर ऐड कर दे रहे हैं, स्वाद दुगना बढ़ जाएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा पनीर डालने से। ये पनीर हो गया तड़का पनीर। आप जब भी बनाए तो इस तरह से एक बार बना के ज़रूर खाइएगा, बहुत ही स्वाद अच्छा लगेगा आपको। आप इसे चावल, पराठा, नान किसी के साथ खा सकते हैं। हम लोग तो ज़्यादातर रोटी के साथ खाना पसंद करते हैं। देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है, एकदम दानेदार दिख रहा है। तड़का बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट में बताएं। तीन मिनट हम धीमा गैस पे इसे हम चलाए हैं। लास्ट में इसमें धनिया पत्ती दे देंगे और धनिया पत्ती को चलाने के बाद हम आपको सर्व करके दिखाएंगे, क्योंकि हमको, हम लोग को ऑलरेडी बन के तड़का रेडी हो गया है। ढकने से क्या होगा, खुशबू एकदम बरकरार रहेगा, इसलिए हल्का सा ढक देते हैं। ग्रेवी अपने अनुसार डालें क्योंकि तड़का थोड़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है, पानी पानी बिल्कुल नहीं अच्छा लगता है, इसलिए पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा। एक लीटर में एकदम परफेक्ट आपका बन के तड़का रेडी हो जाएगा। अगर आपको कभी पानी का ज़रूरत पड़े तो एकदम पानी को खौला के ही दीजिएगा। हम लोग का तड़का एकदम रेडी है। चलिए अब सब सर्व करके आपको दिखाते हैं। इस तरह से आप भी बनाएं, पूरे परिवार के साथ खाएं, एंजॉय करें। अब इसे हम लोग छौंक लगा देंगे क्योंकि थोड़ा अरहर की दाल चना दाल भारी करता है, इसलिए हम घी से छौंक लगाएंगे। यहाँ पे हींग का इस्तेमाल करेंगे। एक चम्मच भर के हम लोग घी थोड़ा दे रहे हैं, घी काफ़ी जमा और गाढ़ा है। छोटी चम्मच से एक चम्मच भर के हम लोग हींग दे रहे हैं। लाल मिर्ची देंगे, दो सूखी लाल मिर्ची डाल देंगे फ़ौरन में। थोड़ा सा स्पाइसी बनाए इसलिए हम लोग थोड़ा सा भुकनी का भी इस्तेमाल करेंगे। भुकनी हम लोग का तीता है।
हल्का सा चला दे रहे हैं ताकि मिर्चा अच्छा से पक जाए। हम मिर्ची का पाउडर आधा चम्मच दे देंगे और इसको जलाना नहीं है, अभी तुरंत निकाल के इसको हम लोग तड़का पे छौंक लगा देंगे। चलिए अब छौंक लगा दिए, एकदम तड़का परफेक्ट हो गया, बन के रेडी हो चुका है। खुशबू इसका बरकरार है। चलिए मिक्स करके आप दिखा देते हैं कितना खूबसूरत बन के रेडी हो गया है। चलिए इसको अब खाना शुरू कर देते हैं। इसी तरह से बनाएँ और पूरे परिवार के साथ आप इंजॉय करें। देखिए कितना सुंदर गाढ़ा बन के रेडी हो गया है। पनीर के साथ बनाएँ, इंजॉय कीजिए।